जय हिंद दोस्तों, जेल प्रहरी परीक्षा 2020 की तैयारी हम यहाँ पर कर रहे हैं। तो यहाँ पर हम गणित विषय की जो जेल प्रहरी परीक्षा 2018 थी उसमें जो गणित विषय के क्वेश्चन पूछे गए हैं उनको हम यहाँ पर हल कर रहे हैं। चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है यहाँ पर, एक रैखिक समीकरण जिसमें इसका कोटि अक्ष भुजांक का आधा है और चिन्ह में विपरीत है। तो यहाँ पर हम देख लें कि जो भुज और कोटि होते हैं वो निर्देशांक ज्यामिति में जो भुज होता है उसे हम x निर्देशांक कहते हैं, x निर्देशांक, और जो कोटि होती है उसे हम बोलते हैं y निर्देशांक। तो यहाँ पर हमें पता चल गया कि जो भुज होता है वो x होता है, कोटि जो होती है y होती है। अब हम क्वेश्चन को देखते हैं कि कहा गया है इसकी जो कोटि अक्ष है, कोटि अक्ष मतलब क्या है, y, भुजांक का आधा, भुजांक क्या है x, तो x का क्या है आधा, भुजांक का आधा और चिन्ह में विपरीत है। यदि ये धन का है तो ये क्या होगा, ऋण का होगा, ये प्लस का है तो ये माइनस का हो गया। हम देखते हैं ऑप्शन में, तो ऑप्शन ऐसा तो हमें यहाँ पे y इक्वल टू एक्स बटे दो है, लेकिन हमारा आ रहा है क्या माइनस। तो यदि हम इसका पक्षांतर कर लें क्या हो जाएगा, दो वाई बराबर ऋण एक्स। तो यहाँ ऑप्शन देख लेते हैं, तो जो सेकंड ऑप्शन है वो हमारा यहाँ पे मिल जाएगा। तो दो वाई बराबर ऋण एक्स जो होगा हमारा आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। प्रश्न है दूसरा, हल करें। हल क्या करना है, ग्यारह छियासी गुणित दो सौ अंठानवे बराबर दो सौ अंठानवे गुणित क्वेश्चन मार्क। तो यहाँ पर यदि हम देख लें कि बराबर दोनों पक्ष हैं और दो सौ अंठानवे यहाँ पे है, दो सौ अंठानवे यहाँ पे है, मतलब एक क्रॉस हो जाएंगे, तो बचा क्या हमारा ग्यारह छियासी। तो ग्यारह छियासी जो होगा एक हज़ार एक सौ छियासी हमारा आंसर आ जाएगा। बिल्कुल सरल था ये क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखते हैं। तीसरा प्रश्न है, दो संख्याओं के बीच का अंतर दो सौ छप्पन है एवं उनके वर्गों के बीच का अंतर दो सौ छप्पन हजार मतलब दो लाख छप्पन हजार है। संख्याएं ज्ञात करें। हमें यहाँ पे संख्याएं जो है ज्ञात करना है। तो हम मान लेते हैं, माना कि वो संख्या क्या है, x और y है। तो प्रश्न के अनुसार क्या हो जाएगा, बीच का अंतर अर्थात x माइनस वाई बराबर कितना हो जाएगा, दो सौ छप्पन। और हमें क्या बन जाएगा, इनके वर्ग, वर्ग यदि करें तो x का वर्ग ऋण y का वर्ग बराबर क्या हो जाएगा, दो लाख छप्पन हजार। ठीक है, चूंकि हम यहाँ पर देखें, यहाँ पर हमें क्या दिया है, x square minus y square, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, फॉर्मूला बन जाएगा x minus y x plus y बन जाएगा बराबर दो सौ छप्पन हज़ार। तो यहाँ से हम देखें x माइनस वाई की वैल्यू तो हमें दी गई है, तो x प्लस वाई की वैल्यू पता चल जाएगी। तो x प्लस वाई बराबर, तो x प्लस वाई बराबर क्या हो जाएगा, दो सौ छप्पन x माइनस वाई की वैल्यू डिवाइड करेंगे तो दो सौ छप्पन कैंसिल हो जाएंगे, तो क्या आ जाएगा एक हज़ार। अब इन्होंने पूछा क्या है, संख्या ज्ञात करिए। हमें x माइनस वाई पता चल गया, x प्लस वाई पता चल गया। अब हम देखते हैं यदि हम इन दोनों समीकरणों को जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, एक माइनस का वाई है एक प्लस का वाई है, कैंसिल हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा टू एक्स, दो एक्स, और ये जुड़ेंगे तो क्या हो जाएगा यहाँ पे बारह सौ छप्पन। यदि x की वैल्यू निकालना है तो डिवाइड कर देंगे तो क्या हो जाएगा, दो छः बारह, दो दो चार, दो अट्ठे सोलह, अर्थात कितना आ गया छः सौ अट्ठाईस। इसी प्रकार यदि हम दोनों समीकरण को घटा दें, यहाँ यदि हम x धन y बराबर एक हज़ार में से यदि x ऋण y बराबर दो सौ छप्पन को घटा दें तो क्या होगा, ये जो x x वाले टर्म्स हैं घट जाएंगे, ये माइनस का है तो प्लस का हो जाएगा, और दो वाई, दो वाई बराबर क्या हो जाएगा, यदि एक हज़ार में से दो सौ छप्पन को घटाएंगे यदि हम, तो हमें बचेगा सात सौ चवालीस, सात सौ चवालीस बचेगा। अब y की वैल्यू निकालना है तो सात सौ चवालीस में क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा दो से, तो कितना आ जाएगा, दो तीन छः, दो सत्ते चौदह, दो दूनी चार। तो इस तरीके से हमें x का मान मिल जाएगा 628 और y का मिल जाएगा हमें तीन सौ बहत्तर। तो हम देख लेते हैं 628 और तीन सौ बहत्तर जो ऑप्शन फोर में है, तो हमारा ये आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं हम। यहाँ पे फोर्थ क्वेश्चन है, x का 10% y के 20% के बराबर है, तब x अनुपात y ज्ञात कीजिए या बराबर है। तो हमें दिया क्या है, x का 10% निकाल लेते हैं, x का 10% बराबर y के 20% के बराबर है, तो y का 20%, ये दोनों बराबर हैं। हमें निकालना क्या है, x बटे y, x अनुपात y, तो हम y का पक्षांतर कर दें तो x बटे y बराबर, यहाँ से यदि हम देखें तो 100 से 100 कट जाएंगे, यहाँ शून्य से शून्य कट जाएगा, तो यहाँ पे क्या बचा दो, और यहाँ पे क्या बचा एक, तो दो का करेंगे तो दो बटे एक, तो x अनुपात y बराबर हमें क्या मिल जाएगा दो अनुपात एक, यही ऑप्शन होगा कोई, तो इसमें से हम देख लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं हम। यह प्रश्न है, गणित की पाठ्य पुस्तकों वाली एक बोरी का वजन क्या है, दो किलो चार सौ ग्राम है, जिसमें गणित की पुस्तकें रखी हुई हैं उस बोरी का वजन। यदि गणित की एक पाठ्य पुस्तक का वजन क्या है, तीन सौ ग्राम है, तो बोरी में कितनी पाठ्य पुस्तकें हैं ये हमें बतलानी है। तो हम चूंकि देखते हैं जो बोरी है हमारी उसका टोटल वजन कितना है बोरी का, तो क्या है दो किलो चार सौ ग्राम, दो के जी और चार सौ ग्राम। यदि हम दो किलोग्राम को यदि हम ग्राम में चेंज कर दें तो क्या हो जाएगा दो हज़ार, हो जाएगा कि नहीं? क्योंकि दो गुणित एक हज़ार एक किलोग्राम में एक हज़ार ग्राम धन चार सौ ग्राम, तो यहाँ से हमें टोटल क्या मिल जाएगा? दो हज़ार धन चार सौ, कितना? चौबीस सौ ग्राम। तो हम कह सकते हैं कि जो बोरी है वो चौबीस सौ ग्राम की है। हमें बोरी का वजन मिल गया चौबीस सौ ग्राम। अब टोटल पूरी बोरी का वजन 2400 ग्राम है और एक पुस्तक का वजन 300 ग्राम है। यदि हम 2400 में 300 से भाग दे दें तो हमें कुल पुस्तकों की संख्या पता चल जाएगी। हम भाग देते हैं तो तीन आठे चौबीस, तो क्या आ गया हमारा आठ। तो हम कह सकते हैं कि उस जो बोरी है उसमें पुस्तकों की संख्या कितनी है? आठ है। अगले क्वेश्चन को हम देखते हैं। यह प्रश्न है, थेरेसा ने एक वाहन खरीदने के लिए अस्सी हजार रुपये का ऋण लिया है। उसने डेढ़ साल तक हर महीने छियालीस सौ रुपये का भुगतान किया। उसने बैंक को वापस कितना भुगतान किया? हमें ये बतलाना है कि जो उसने अस्सी हजार ऋण लिया था लेकिन उसने बैंक को कुल कितना भुगतान किया है। तो उसने कितने साल तक छियालीस सौ रुपये दिए हैं? यदि हम छियालीस सौ रुपये को देखें कि उसने डेढ़ साल तक, डेढ़ साल मतलब एक सही एक बटे दो, अर्थात एक, एक साल, एक साल अर्थात बारह महीने और आधा साल, आधा साल मतलब छः महीने, तो बारह छः अठारह। तो हम यदि एक महीने का छियालीस सौ है तो अठारह महीने का कितना हो जाएगा? गुणा कर लेते हैं तो क्या आ जाएगा? अठारह शून्य शून्य, अठारह शून्य शून्य, अठारह छः एक सौ आठ, अठारह चौको बहत्तर, दस बयासी। क्या किया उसने? बयासी हजार आठ सौ रुपये उसने क्या किया? बैंक को भुगतान कर दिया। लिया कितना था उसने कर्ज? अस्सी हजार रुपये। तो यदि हम इसको देखें, यदि हम इनको घटाएं तो हमें क्या मिल जाएगा? दो हजार आठ सौ रुपये। तो हम कह सकते हैं कि उसने जो ब्याज में अस्सी हजार रुपये लिए थे और उसने टोटल चुकाए हैं कितने? बयासी हजार आठ सौ रुपये। तो बयासी हजार आठ सौ रुपये उसने क्या किया है? चुकाया है। यदि पूछा जाता कि उसने कितना अतिरिक्त चुकाया है तो उसने अतिरिक्त चुकाया है अट्ठाईस सौ रुपये। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। प्रश्न है, धन एक सौ बहत्तर में से ऋण दो सौ चौहत्तर घटाइए। यदि हम एक सौ बहत्तर धन के हैं, इसमें से हमें घटाना है ऋण के दो सौ चौहत्तर, तो हम जानते हैं एक सौ बहत्तर, क्योंकि यदि हम ऋण का गुणा जब हम कोष्टक के अंदर करेंगे ऋण से तो ऋण ऋण क्या हो जाएंगे? धन हो जाएंगे दो सौ चौहत्तर। तो ये क्या हो गया? आपस में जुड़ गए, तो जोड़ेंगे चार और दो छः, सात दूनी चौदह, दो दो चार, तो चार सौ छियालीस, और वो भी किसके आएंगे? धन के आएंगे चार सौ छियालीस। तो पहला ऑप्शन हमारा सही होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। प्रश्न है, चौहत्तर पुस्तकों एवं एक सौ छह कलमों की कुल लागत उन्नीस सौ दस रुपये है, एक हजार नौ सौ दस रुपये है, जबकि एक सौ छह पुस्तकों एवं चौहत्तर कलमों की कुल लागत बाईस सौ तीस रुपये है। तो एक पुस्तक एक कलम की लागत बतलानी है। हमने मान लिया कि जो एक पुस्तक है, एक पुस्तक की लागत जो है एक्स है और एक कलम की लागत जो है वो बाय है। तो हम प्रश्न के अनुसार देखते हैं कि चौहत्तर क्या दिया है हमें पुस्तकें, तो चौहत्तर एक्स धन एक सौ छः कलमें है वाई बराबर उन्नीस सौ दस। इसी तरीके से यदि हम देखें एक सौ छः पुस्तकों की कीमत और चौहत्तर कलमों की कीमत क्या दी है, बाईस सौ तीस रुपये। यहाँ हम यदि देखें हमें क्या निकालना है, एक पुस्तक और एक कलम की। यदि हम यहाँ देखें इस प्रश्न को कि चौहत्तर और एक सौ छः, एक सौ छः और चौहत्तर, यदि हम इनको जोड़ लेंगे आपस में तो ये दोनों समान हो जाएंगे। एक्स और वाई के कोफिशिएंट समान है, यहाँ पे हम इन दोनों को जोड़ लेते हैं तो चौहत्तर और छः जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा एक सौ अस्सी, और यहाँ पे भी क्या हो जाएगा एक सौ अस्सी वाई, और यहाँ पे यदि हम जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा जीरो चार एक चार, कितना हो जाएगा इकतालीस सौ चालीस। अब यदि हमें एक का निकालना है, यहाँ एक सौ अस्सी, यहाँ एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी कॉमन निकाल सकते हैं हम, तो हमने एक सौ अस्सी को क्या कर लिया, कॉमन निकाल लिया, तो क्या बचा एक्स धन बाय बराबर इकतालीस चालीस। अब यदि एक्स धन बाय मतलब एक पुस्तक और एक कलम की कीमत निकालना है तो एक सौ अस्सी का भाग दे दें तो भाग चला जाएगा। इकतालीस चालीस में हम एक सौ अस्सी से भाग देते हैं, शून्य से शून्य कैंसिल हो जाएगा, अठारह दूनी छत्तीस होता है, तिरी चौवन, तो हमें क्या तेईस आंसर मिल जाएगा, तो तेईस रुपये। मतलब हम कह सकते हैं कि एक पुस्तक और एक कलम की कीमत कितनी है, तेईस रुपये है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। यहाँ नौवां प्रश्न है, दो और दो दशमलव पाँच के बीच एक अपरिमेय संख्या खाली स्थान है। यहाँ अपरिमेय संख्या की बात की जाए तो हम ऑप्शन को देखते हैं कि दो, दो और दो दशमलव पाँच के बीच हमें अपरिमेय संख्या बतलाना है, तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग हम देखते हैं कि यहाँ पे जो बाईस दशमलव पाँच है, हमें पता है कि चार चौको सोलह होता है, तो ये तो चार से ऊपर का होगा क्योंकि पचम पच्चीस, तो चार और पाँच के बीच में होगा ये। यहाँ रूट पाँच की बात करें तो रूट पाँच को यदि हम देखें कि दो का चार जो होता है रूट, उसका वैल्यू क्या होती है, दो होती है, और फिर यदि आगे यदि हम जाएं तो नौ होता है, तो नौ चार और नौ के बीच में क्या है पाँच, और नौ दो और तीन के बीच में क्या होगा, ये रूट जो होगा वो दो और तीन के बीच में होगा, और तो करणी पाँच जो होगा उसकी वैल्यू क्या होगी, टू पॉइंट समथिंग होगी कुछ, अर्थात इन दोनों के बीच में है, इसलिए हमारा आंसर क्या आ जाएगा करणी पाँच। अगले क्वेश्चन को देखते हैं। यहाँ पे यहाँ प्रश्न है, एक प्रदर्शनी हॉल में 24 डिस्प्ले बोर्ड हैं जिनमें प्रत्येक की लंबाई एक मीटर पचास सेंटीमीटर और चौड़ाई एक मीटर है। एक सौ मीटर लंबी एल्यूमिनियम पट्टी है जिसका उपयोग इन बोर्डों को फ्रेम करने के लिए किया जाता है। सभी बोर्डों को फ्रेम करने के लिए आवश्यक अतिरिक्त एल्यूमिनियम पट्टी ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पे हम सबसे पहले तो देखते हैं कि जो डिस्प्ले बोर्ड हैं टोटल कितने बोर्ड हैं, लिख ले हैं हम बोर्ड। बोर्ड यहाँ पे हमें दिए गए हैं, टोटल बोर्ड हैं चौबीस।
और प्रत्येक बोर्ड की लंबाई, अर्थात प्रत्येक मतलब सभी बोर्ड कैसे हैं, समान हैं, इसलिए हमें एक बोर्ड की जो लंबाई दी गई है वो है क्या, एक मीटर पचास सेंटीमीटर। तो इसको क्या हम ऐसे लिख सकते हैं, एक दशमलव पाँच मीटर लिख सकते हैं। और विड्थ क्या दी गई है, एक मीटर। यदि हमें इसका क्या निकालना है, ये जैसे बोर्ड है तो बोर्ड में हमें क्या करना है, एल्यूमिनियम पट्टी लगाना, मतलब इसके किनारों किनारों पे एल्यूमिनियम पट्टी लगानी, मतलब इसका हमें परिमाप निकालना है। तो हम एक बोर्ड का पहले परिमाप निकाल लेते हैं। तो इसका जो परिमाप होगा वो क्या होता है, चूंकि हम जानते हैं कि जो लंबाई चौड़ाई दी गई तो परिमाप क्या हो जाएगा, दो, जो परिमाप होगा, परिमाप यदि हम निकालें क्या होगा, दो लंबाई धन चौड़ाई। तो लंबाई क्या है, एक दशमलव पाँच धन एक, तो क्या हो जाएगा, एक दशमलव पाँच में एक जुड़ेगा तो दो दशमलव पाँच, और दो दशमलव पाँच में दो का गुणा होगा तो कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा कि नहीं। तो परिमाप मतलब एक बोर्ड के लिए हमें कितना चाहिए, पाँच मीटर की जरूरत है। तो टोटल बोर्ड यदि हम देखें तो टोटल बोर्ड कितने हैं, चौबीस। चौबीस में यदि हम पाँच का गुणा कर देंगे तो क्या हो जाएगा, हम जानते हैं चौबीस पंचे एक सौ बीस। और टोटल हमें दी गई कितनी है एल्यूमिनियम पट्टी, सौ, सौ मीटर लंबी एल्यूमिनियम पट्टी है। तो अब हमें चाहिए कितनी एक्स्ट्रा है, बीस मीटर और एक्स्ट्रा चाहिए। तो ऑप्शन हम देख लेते हैं, तो बीस मीटर हमें दिया गया है, तो हमें एक्स्ट्रा जो एल्यूमिनियम पट्टी है वो क्या चाहिए, बीस मीटर की हमें एल्यूमिनियम जो पट्टी है एक्स्ट्रा चाहिए पड़ेगी।